हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे पोस्ट ऑफिस की सबसे पॉपुलर स्कीम के बारे में, यानी पोस्ट ऑफिस की RD scheme, जिसको हम Recurring Deposit scheme भी बोलते हैं। देखिए, आपने पोस्ट ऑफिस की RD scheme के बारे कभी ना कभी जरूर सुना होगा और आपने बहुत सारी वीडियो भी देखी होंगी, लेकिन आज की वीडियो के बाद आपको कभी भी पोस्ट ऑफिस की RD scheme के बारे में कुछ भी देखने, सुनने और समझने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज हम इस video में पोस्ट ऑफिस की RD scheme के बारे में कंप्लीट जानने वाले हैं, और वो भी बिल्कुल आसान भाषा में। और उसके साथ साथ पोस्ट ऑफिस की जो लेटेस्ट इंटरेस्ट रेट आई है उसके हिसाब से, और जो लेटेस्ट जो नियम है पोस्ट ऑफिस RD scheme के, उन सभी के हिसाब से हम इस स्कीम के बारे में इस video में जानने वाले हैं। देखिए, पोस्ट ऑफिस में दो टाइप की स्कीम्स हैं। एक तो ऐसी स्कीम्स जिसमें हम एक साथ कुछ पैसे जमा कर सकते हैं, और दूसरी ऐसी स्कीम्स है जिसमें हमें हर महीने पैसे जमा करने होते हैं। देखिए, पोस्ट ऑफिस की सिर्फ चार स्कीम्स ऐसी हैं जिसमें हम हर महीना पैसा जमा कर सकते हैं। सबसे पहले तो पोस्ट ऑफिस की RD scheme है, फिर पोस्ट ऑफिस की पीपीएफ स्कीम है, पोस्ट ऑफिस की सुकन्या समृद्धि योजना और पोस्ट ऑफिस की पीएलआई। देखिए, जो पोस्ट ऑफिस की पीएलआई है वो तो एक इंश्योरेंस है, और जो पोस्ट ऑफिस की सुकन्या समृद्धि योजना है वो सिर्फ लड़कियों के लिए एक अकाउंट है, और जो पोस्ट ऑफिस का पीपीएफ अकाउंट है वो पंद्रह साल की स्कीम है, वो बहुत लंबी स्कीम है। तो आपके पास थोड़े समय के लिए हर महीने पैसे जमा करने के लिए सिर्फ एक स्कीम बचती है, वह पोस्ट ऑफिस की RD scheme. फिर भी पोस्ट ऑफिस की RD scheme पीपीएफ से एक कदम आगे ही है। तो पोस्ट ऑफिस की RD scheme क्यों आगे है बाकी स्कीमों से? क्योंकि पोस्ट ऑफिस की RD scheme में जो ब्याज लगता है वो हर तीन महीने के बाद लगता है, और हर तीन महीने के बाद पोस्ट ऑफिस की RD scheme के ऊपर ब्याज के ऊपर ब्याज लगता रहता है, जबकि पोस्ट ऑफिस की पीपीएफ स्कीम में ऐसा नहीं है। पोस्ट ऑफिस की पीपीएफ स्कीम में एक साल के बाद आपका ब्याज के ऊपर ब्याज लगेगा, लेकिन RD scheme में हर तीन महीने में ब्याज लगता है। इसलिए पोस्ट ऑफिस की RD scheme बहुत ही शानदार स्कीम है। और इसके साथ साथ इस video में हम जानेंगे पोस्ट ऑफिस की RD scheme में लेटेस्ट इंटरेस्ट रेट के हिसाब से कितने रुपए जमा करने पर हमें कितने रुपए मिलेंगे, और हर जानकारी पोस्ट ऑफिस की RD scheme के बारे में इस video में हम जानने वाले हैं। तो आइए जानते हैं पोस्ट ऑफिस की Recurring Deposit यानी RD scheme के बारे में सब कुछ बिल्कुल आसान भाषा में। तो आइए जानते हैं आज हम इस video में post office RD scheme के बारे में क्या-क्या जानने वाले हैं। सबसे पहले जानेंगे कि पोस्ट ऑफिस की RD scheme खाता कौन-कौन खुलवा सकता है। फिर हम जानेंगे कि हमें पोस्ट ऑफिस की RD scheme में कम से कम कितने रुपए जमा कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कितने रुपए जमा कर सकते हैं, और इसके साथ साथ ये जानेंगे अगर वो पैसे हम जमा ना कर पाएँ तो हमें कितने रुपए की पेनल्टी यानी जुर्माना देना पड़ सकता है। इसके अलावा हम देखेंगे अगर हम हमारी जो किस्त होगी महीने की वो हम एडवांस में कई महीने की इकट्ठी अगर किस्त जमा कर देते हैं तो हमें कितने रुपये का फ़ायदा मिलेगा, और इसके साथ साथ हमें जो लोन की फैसिलिटीज़ पे मिलती है वो कितना लोन मिलेगा, कब मिलेगा, और अगर हम आरडी का खाता बीच में बंद करवाना चाहें वो कैसे होगा और उससे हमें कितना फ़ायदा नुकसान होगा, सारी चीज़ कैलकुलेट करके देखेंगे। और इसके साथ साथ पोस्ट ऑफिस की जो लेटेस्ट इंटरेस्ट रेट है उसके हिसाब से कैलकुलेट करके देखेंगे कि पोस्ट ऑफिस की RD scheme में कितने रुपए जमा करने पर हमें कितने रुपए मिलेंगे। और लास्ट में हम जानेंगे कि पोस्ट ऑफिस की RD scheme का खाता कैसे बंद होगा, हमें क्या करना होगा और क्या हमें इस स्कीम में पोस्ट ऑफिस की RD scheme में टैक्स बेनिफिट मिलते हैं कि नहीं। आइए जानते हैं एक एक करके। सबसे पहले जानते हैं पोस्ट ऑफिस की RD scheme में कौन कौन खाता खुलवा सकता है और एक शख्स ज़्यादा से ज़्यादा कितने खाते खुलवा सकता है। तो कोई भी आरडी का खाता खुलवा सकता है, या तो वो खुद ये खाता खोल सकता है या किसी के साथ मिलकर भी ये खाता खोल सकता है। अगर वो किसी के साथ मिलकर खाता खोलेगा तो मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा तीन लोग इकट्ठे मिलकर ये खाता खोल सकते हैं, जिसको हम ज्वाइंट अकाउंट खोलना बोलते हैं। इसके अलावा अगर कोई छोटा बच्चा है जो अठारह साल जिसकी एज नहीं हुई है, वो ये खाता खुलवाना चाहता है तो वो भी खोल सकता है उसके बिहाफ पे, या उसका खाता उसके माता पिता चलाएंगे, उसके लीगल गार्जियन वो खाता चला सकते हैं, यानी किसी ने उसको लीगली गोद ले रखा है तो वो उसका खाता चला सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई ऐसा शख्स है जो सोचने समझने की शक्ति नहीं है जिसकी, तो उसके बिहाफ पे भी उसकी तरफ से भी उसके माता पिता वो खाता चला सकते हैं। और एक शख्स जितने चाहे उतने खाते खोल सकता है, इसमें कोई लिमिट नहीं है कि एक शख्स को कितने खाते खोलने हैं, तो वो जितने चाहे इस RD scheme में अपने खाते खुलवा सकता है। आइए अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की RD scheme में हमें कितने रुपए जमा करने पड़ेंगे, कम से कम कितने और ज़्यादा से ज़्यादा कितने। देखिए, हम पोस्ट ऑफिस की RD scheme में कम से कम सौ रुपये का खाता खुलवा सकते हैं और ज़्यादा की कोई लिमिट नहीं है, जितनी हम चाहें उतने रुपए का इसमें खाता खुलवा सकते हैं। और जितने रुपए का हमने खाता खुलवाया उसको हम कैश से, चेक से, जैसे चाहें हम पेमेंट कर सकते हैं। और अगर हमने ये खाता खुलवाया पंद्रह तारीख से पहले तो हमें हर बार किस्त पंद्रह तारीख से पहले ही जमा करनी पड़ेगी। और अगर हम ये पोस्ट ऑफिस का आरडी का अकाउंट पंद्रह तारीख के बाद खुलवाते हैं तो हमें जो किस्त महीने की हमारी बनेगी वो पंद्रह तारीख से लेकर महीने के अंतिम दिन तक यानी लास्ट डेट तक कभी भी हम जमा करवा सकते हैं। सबसे ज़रूरी ध्यान देने वाली बात ये है, जिस भी अमाउंट से जितने भी रुपए का आप खाता खुलवाओगे तो आपकी वो किस्त फिक्स हो जाएगी, बाद में वो चेंज नहीं होगी। अगर आप दूसरी किस्त से खाता खुलवाना चाहते हैं तो आपको नया खाता ही खुलवाना पड़ेगा, उसमें किस्त में कोई चेंज नहीं होगा, आपको हर महीने उतनी ही किस्त हर बार भरनी पड़ेगी। इसलिए अपने बजट के हिसाब से आप हर महीना जितना किस्त भर सकते हैं उसी हिसाब से स्टार्टिंग से ही खाता खुलवाएं, क्योंकि बाद में चेंज इसमें नहीं हो सकता। ये अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की RD scheme में अगर हम जो हमारी किस्त बनेगी उसको इकट्ठी भरना चाहें तो हमें कितने रुपए का फ़ायदा होगा। देखिए, हमारी जो भी किस्त होगी हम उसको इकट्ठा भर सकते हैं, जितने महीनों के लिए चाहें हम उतने महीनों के लिए इकट्ठा भर सकते हैं। अगर आप कम से कम छः महीने इकट्ठी किस्त भरते हो तो आपको दस परसेंट की रिबेट मिलेगी, यानी अगर आपकी महीने की किस्त हज़ार रुपये है तो आपको सौ रुपये की छूट मिलेगी। और आप छः महीने की इकट्ठी भरोगे, इसका मतलब ये नहीं कि छः हज़ार पे आपको दस परसेंट की छूट मिलेगी, आपको एक महीने की जो आपकी किस्त बनती है उस पर दस परसेंट की छूट मिलेगी। इसी तरह अगर आप बारह महीने की इकट्ठी भरते हो तो उस पर आपको चालीस परसेंट की छूट मिलेगी, यानी अगर आपकी हज़ार रुपये की महीना की किस्त है तो आपकी चार सौ रुपये की छूट होगी, ना कि बारह हज़ार के चालीस परसेंट की छूट मिलेगी। हमें सिर्फ एक महीने की जो किस्त है हमारी हज़ार की, उसकी चालीस परसेंट की छूट यानी चार सौ रुपये की मिलेगी। हमें जो बारह हज़ार भरने थे उसकी बजाय हमें ग्यारह हज़ार छः सौ रुपये भरने पड़ेंगे। तो आप इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। आइए अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की RD scheme पे हमें जो लोन मिलता है वो कितना मिलता है और वो कैसे मिलता है। देखिए, अगर हमें बीच में पैसों की ज़रूरत होगी तो RD scheme पे हम लोन ले सकते हैं, लेकिन तभी हमें वो लोन मिलेगा जब हमारे खाते को चलते हुए एक साल हो चुका है और हमने बारह किस्त भर दी हैं। इसके अलावा जो हमें लोन मिलेगा वो हमें सिर्फ हमारे खाते में जितने पैसे होंगे उसका 50 परसेंट ही लोन मिलेगा, उससे ज़्यादा हमें लोन नहीं मिल सकता। और जो लोन हमें मिलेगा उसकी जो ब्याज दर होगी वो दो परसेंट ज़्यादा होगी जो हमें आरडी पर मिल रही है। यानी कि अगर हमारी RD scheme की इंटरेस्ट रेट पाँच परसेंट है तो हमें सात परसेंट पे लोन मिलेगा। अगर हमारी आरडी की इंटरेस्ट रेट आठ परसेंट है तो हमें दस परसेंट पे लोन मिलेगा, यानी दो परसेंट ज़्यादा हमें इंटरेस्ट रेट देनी पड़ेगी। और इस लोन को हम चाहें तो इकट्ठा भर सकते हैं या फिर हम उसकी किस्त भी बंधवा सकते हैं और हमें किस्तों के रूप में इस लोन को चुका सकते हैं। और आप इसको कभी भी चुका सकते हैं, बीच में भी। अगर आप इस लोन को नहीं चुकाते बीच में तो जैसे ही आपका खाता बंद होगा आपको जो पैसे मिलने होंगे उसमें से आपका लोन और आपका जो लोन पे ब्याज बना है उसे काटकर आप, आपका जो पैसा बचेगा वो आपको वापस दे दिया जाएगा। इसलिए अगर आपका rd account है तो जैसे ही आपके अकाउंट को एक साल हो जाते हैं और आपने बारह किस्त भर दी तो आप कभी भी rd account पर लोन की फैसिलिटी को ले सकते हैं। आइए अब जानते हैं अगर आरडी का अकाउंट हम बीच में ही बंद करवाना चाहें तब उस केस में हम कैसे बंद करवा सकते हैं। देखिए, पोस्ट ऑफिस की जो RD scheme का खाता है हमारा वो तीन साल से पहले किसी भी केस में बंद नहीं होगा। हमें अगर वो बीच में बंद करवाना है तो तीन साल के बाद ही बंद होगा। और जो इंटरेस्ट हमें मिलेगा अगर हम उसको बीच में बंद करवाते हैं वो आरडी का इंटरेस्ट नहीं मिलेगा फिर हमें, वो हमें सिंपल सेविंग अकाउंट का जो चार परसेंट इंटरेस्ट रेट होगा पोस्ट ऑफिस के जो सिंपल सेविंग अकाउंट है हमें वो मिलेगा। बेशक हम पाँच साल पूरे होने से एक दिन पहले इसको हम बंद करवाते हैं तो उस केस में भी हमें आरडी का इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। यानी कि हम कभी भी पाँच साल से पहले इस खाते को बंद करवाएंगे तो हमें नुकसान होगा और हमें आरडी का इंटरेस्ट ना मिलकर पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा जितने दिनों तक हम उस rd account में हमारे पैसे को रखेंगे। इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें, जब तक ज़रूरत ना हो उसको बीच में बंद ना करवाएं, क्योंकि उस केस में हमें नुकसान ही ज़्यादा है। आइए अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की RD scheme का खाता पाँच साल के बाद कैसे बंद होगा और उसको अगर हम आगे चलाना चाहते हैं यानी एक्सटेंड करवाना चाहते हैं तो हमारा rd account कैसे एक्सटेंड होगा और हमें क्या-क्या फ़ायदा मिलेगा। देखिए, पाँच साल के बाद हमारा खाता हम कभी भी क्लोज करवा सकते हैं। अगर हम उसको क्लोज ना करवा कर आगे एक्सटेंड करवाना चाहते हैं तो हमें सिंपल एक एप्लीकेशन देनी पड़ेगी पोस्ट ऑफिस में और हमारा खाता अगले पाँच साल के लिए एक्सटेंड हो जाएगा। और जो हमारी इंटरेस्ट रेट शुरू में खाता खुलवाते टाइम थी तो वही इंटरेस्ट रेट हमारे आगे भी पाँच साल के लिए लगेंगी। और ध्यान देने वाली बात यह है, जब भी हम एक्सटेंड करवाएंगे खाता तो एक्सटेंशन वाले पीरियड में यानी, यानी पाँच साल पूरे होने के बाद जब भी हम चाहें इस खाते को बंद करवा सकते हैं और उस केस में हमें ज़्यादा पेनल्टी नहीं लगेगी। मान लीजिए पाँच साल कंप्लीट होने के बाद ढाई साल के बाद हमने खाता क्लोज करवा दिया, तो हमें जो दो साल है उसके लिए तो पूरा आरडी का ब्याज मिलेगा और जो छः महीने बच गए उस पर हमें सिंपल सेविंग अकाउंट का जो चार परसेंट का ब्याज है वो मिलेगा, उस पर हमें आरडी का ब्याज नहीं मिलेगा। और पोस्ट ऑफिस का जो एक्सटेंशन करवाएंगे अकाउंट, उसको अगर हम चाहें तो बिना इसमें किस्त भरे भी उसको एक्सटेंड करवा सकते हैं, यानी हमें उसमें किस्त भरने की भी ज़रूरत नहीं है, फिर भी हमारा आरडी का ब्याज उस पर लगता रहेगा अगले पाँच साल तक। आइए अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की RD scheme में लेटेस्ट इंटरेस्ट रेट के हिसाब से कितने रुपए जमा करने पर हमें कितने रुपए मिलेंगे, आइए जानते हैं। आइए सबसे पहले जानते हैं अगर पोस्ट ऑफिस की RD scheme में अगर हम हर महीने पाँच हज़ार रुपये जमा करते हैं तो हमें कितने रुपए मिलेंगे। यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये एंटर करते हैं और कैलकुलेट पर क्लिक करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, जैसे हम पाँच हज़ार रुपये हर महीने जमा करेंगे तो पाँच साल में हमारी जेब से जाएंगे तीन लाख रुपये और हमें जो टोटल ब्याज मिलेगा ये मिलेगा अड़तालीस हज़ार चार सौ पचासी रुपये। जो टोटल मैच्योरिटी हो जाएगी वो हमारी हो जाएगी पाँच साल के बाद हमारे तीन लाख रुपये बढ़ के हो जाएंगे तीन लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ पचासी रुपये। और जो आपको ये नीचे दे रखी है ये पुरानी ब्याज दरों के हिसाब से। आइए अब जानते हैं अगर पाँच हज़ार की जगह हम पोस्ट ऑफिस की RD scheme में दस हज़ार रुपये हर महीना जमा करते हैं तो हमें कितने रुपये मिलेंगे पाँच साल के बाद। यहाँ पे हम एंटर करते हैं दस हज़ार और कैलकुलेट पर क्लिक करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हो, अगर हम दस हज़ार रुपये हर महीने पोस्ट ऑफिस की RD scheme में इन्वेस्ट करते हैं तो हमारी जेब से जाएंगे छः लाख रुपए और जो हमारा टोटल रुपए हो जाएंगे वो हो जाएंगे छः लाख छियानवे हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये पूरे पाँच साल के बाद। आइए अब जानते हैं अगर पोस्ट ऑफिस की RD scheme में हम दस हज़ार की जगह बीस हज़ार रुपये हर महीना जमा करते हैं तो हमें कितने रुपये मिलेंगे। तो यहाँ पर हम एंटर करते हैं दस हज़ार की जगह बीस हज़ार और यहाँ पे कैलकुलेट पर क्लिक करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हो, अगर हम हर महीने पोस्ट ऑफिस की RD scheme में हर महीने बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो हमारी जेब से जाएंगे बारह लाख रुपए और जो टोटल पाँच साल के बाद हमें पैसे मिलेंगे वो मिलेंगे तेरह लाख तिरानवे हज़ार नौ सौ चालीस रुपये। यानी बीस हज़ार अगर आप जमा करते हो हर महीना तो आपको लगभग चौदह लाख रुपए पाँच साल के बाद मिल जाएंगे। इस हिसाब से आप कैलकुलेट करके देख सकते हो। पोस्ट ऑफिस की RD scheme में कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, इसलिए आप अपने हिसाब से जितना चाहो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। आइए अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की RD scheme में हमें टैक्स बेनिफिट क्या मिलेंगे और हमें कितने रुपए की छूट मिलेगी, आइए जानते हैं।
आइए अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की RD scheme में जो हमें ब्याज मिलेगा क्या उसमें टैक्स लगेगा। देखिए, पोस्ट ऑफिस की RD scheme में पोस्ट ऑफिस की तरफ से कोई टीडीएस नहीं काटा जाएगा, यानी पोस्ट ऑफिस अपनी तरफ से कोई टैक्स इसमें नहीं काटेगा। आपका जितना ब्याज बनेगा वो आपको दे दिया जाएगा, लेकिन आपका जो ब्याज बनेगा उसको आपको अपनी इनकम में जोड़ना है और उसको जोड़ने के बाद अगर आप टैक्स स्लैब में आते हो तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, अगर आप टैक्स स्लैब में नहीं आते तो, तो आपको कोई टैक्स नहीं देना। इसके अलावा एक छोटा सा रूल और है, अगर मान लीजिए किसी ने पोस्ट ऑफिस का rd account खुलवा लिया और उसकी भगवान ना करे बीच में डेथ हो जाती है तो उसका पूरा पैसा या तो नॉमिनी को मिलेगा, अगर नॉमिनी वो पैसा नहीं लेना चाहता तो नॉमिनी चाहे तो पोस्ट ऑफिस का वो rd account continue भी कर सकता है, यानी वो जितने साल उसके पेंडिंग है उसको उतने साल तक वो चला सकता है अगर नॉमिनी चाहे तो। अगर वीडियो आपको थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और आपके रिलेटिव्स के पास इसको शेयर भी कर दीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।